तो आपके सामने एक पिक दिख रही होगी आपको, उसमें बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन के लोगोस बने हैं। तो क्या आप लोगों को कुछ याद आ रहा है? If yes then well and good, if no then अब टाइम आ चुका है कि आप बहुत ज़्यादा आपको फोकस होने की ज़रूरत है, because ये जो सामने आपके लोगोस दिख रहे हैं इससे MNS2020 में क्वेश्चंस आ चुके हैं, ठीक है। और I hope आपका रिवीजन शुरू हो चुका हो, ठीक है। तो अगर आपको ये लोगोस याद आ चुके हैं तो आज का जो टॉपिक है वो इन्हीं लोगोस के ऊपर होने वाला है और इसी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस मैं पूछूंगी और आपको वो अटेम्प्ट करना है, क्योंकि अब टाइम नहीं बचा है कि मैं एक एक टॉपिक आपको एक्सप्लेन करूं। हाँ, अगर आपको कुछ टॉपिक में कंफ्यूजन है वो आप मुझे बता सकते हैं, उनका मैं अलग से वीडियो बना दूंगी। बट अभी आप रिवीजन करिए एंड यहाँ पे क्वेश्चन अटेंड करिए ताकि आपको पता लग जाए कि आपको वो चीज़ें रिकॉल हो पा रही है टाइम से या नहीं हो पा रही है। Okay, so without wasting your time let's start our today's video which is based on international organisation. Before starting the video, I would like to mention here that this is the part 1 of most important topic series and इस टॉपिक से मैं पहले कवर करूंगी कि क्या प्रीवियस ईयर में इस टॉपिक से क्वेश्चंस आ चुके हैं। तो जो पहले आ चुके हैं क्वेश्चंस वो ये थे, WHO का डायरेक्टर जनरल कौन है, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन था जनरल सेक्रेटरी ऑफ यूएन कौन है, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आया था सार्क का हेडक्वार्टर क्या है, ठीक है। और फिर एक क्वेश्चन ये भी आ रखा है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का लोगो क्या है, ठीक है। तो वो हर ईयर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आता ही आता है, मे बी इस बार भी आ जाए। तो ऐसे टॉपिक आपको बिल्कुल भी नहीं मिस करने चाहिए जिनसे हर बार क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं अभी क्या करूँगी, जो आ, ऐसे टॉपिक है जिनसे हर ईयर क्वेश्चन बनते हैं, 17, 18, 19, 20, 17 तो नहीं, 18, 19, 20, इन तीन ईयर्स से जो लगातार क्वेश्चंस आ रहे हैं जिन जिन टॉपिकों से, उनको मैं कवर करते हुए लेके चलूँगी, ठीक है। I hope आप सारी सीरीज़ देखेंगे एंड जो मैंने क्वेश्चन यहाँ पे डाले हैं वो तो आप करेंगे ही करेंगे, लेकिन साथ में आपको क्या करना है, उसी टॉपिक के ऊपर सारे नोट्स को अच्छे से एक बार रिवाइज़ कर देना है, ठीक है। क्योंकि ज़रूरी नहीं है अगर जो मैं 10 क्वेश्चन लेके यहाँ पे आई हूँ वही वहाँ पे पूछ ले, है ना। तो आपको क्या करना है, रिवाइज सारा ही करना है। यहाँ पे मैं इसलिए क्वेश्चंस ले रही हूँ क्योंकि एक तो आपको पता चल रहा है इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, और अगर आपने पढ़ रखा है, ऑब्वियस सी बात है पढ़ तो रखा ही होगा, तो क्या आप टाइम पे रिकॉल कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, ठीक है। So without your time let's start our today's video.
Our first question is headquarter of WWF. तो मैं साथ में ऑप्शंस भी पढ़ रही हूँ एंड आप आंसर्स को अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, ठीक है। So the options are as follow: A Gland Switzerland, B Shanghai, C Mexico and D Washington DC. I hope आपने अब तक नोट कर लिया होगा answer. So the correct answer is option number A, that is Gland Switzerland. तो एक तो आपको ये पता होना चाहिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म क्या है। अभी तो हम इसको जानते हैं वर्ल्ड वाइड फंड के नाम से, ठीक है, लेकिन पहले इसका नाम क्या था? पहले इसको बोलते थे वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, तो बाद में इसका नाम चेंज कर दिया गया था। उसके बाद इसका आपको हेडक्वार्टर तो पता होना ही चाहिए। साथ में अगर मैं ये बताऊँ, अ, या फिर आपको पता भी होगा, 2020 में इसका लोगो पूछ लिया गया था कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का लोगो क्या है, तो क्या है? पांडा है, ठीक है, पांडा इसका लोगो है। उसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का प्रेसिडेंट कौन है, ये भी आपको पता होना चाहिए। प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी या फिर हेड बोल लो, ये सारी चीज़ें आपको इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की पता होनी चाहिए। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के प्रेसिडेंट कौन है? Pawan Sukhdev. Okay, now let's move on to our next question. Our next question is headquarter of ASEAN. तो इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है? हेडक्वार्टर बताना है आसियान का। And the options are as follow: A Washington DC, B Jakarta Indonesia, C Geneva Switzerland और D London UK. Now you can pause the video and attempt the question. So the correct answer is option number 2, Jakarta Indonesia. तो आसियान का सबसे पहले आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए, जो कि है association of South East Asian Nations. तो ये हो गया इसका फुल फॉर्म। उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि आसियान में कितने मेंबर कंट्री है। तो आसियान में कितने मेंबर कंट्री है? 10 कंट्रीज हैं, ठीक है। अब इन 10 कंट्रीज़ के आपको नाम भी पता होना चाहिए, जो कि अब हम देखेंगे। तो आसियान की 10 कंट्री का नाम, अ, याद करने की ट्रिक है, तुम बीएससी करके टू एम एम टीवी पर आईपीएल देख रहे हो, ठीक है। तुम बीएससी करके टू एम एम टीवी पर आईपीएल देख रहे हो, ठीक है। इसमें जो बीएससी है इस बीएससी का जो बी है, इससे आप कंट्री का नाम याद करेंगे Brunei B R U N E I ठीक है? तो बी से हो जाएगा Brunei that is B R U N E I ठीक है? उसके बाद एस से एस से हो जाएगा सिंगापुर सिंगापुर, ठीक है? उसके बाद सी से हो जाएगा आपका कंबोडिया सी ओ एम मैं प्रोनाउंस कर ले रही हूँ, आप लिख लो C O M B O D I A Cambodia. तो आपका बी से क्या हुआ था? बी से हुआ था ब्रूनी एस से हुआ था सिंगापुर सी से हुआ था कंबोडिया एंड यहाँ पे जो टू एम एम है, ठीक है, उसमें पहले वाला जो एम है, इसका मतलब हो जाएगा Myanmar M Y A N M A R ठीक है, म्यांमार। और जो दूसरा एम है, उसका मतलब हो जाएगा, एक सेकेंड हाँ उसका मतलब हो जाएगा मलेशिया मलेशिया, ठीक है। तो तुम बीएससी करके टू एम एम टीवी पर, है ना, जिसमें जो बीएससी है उसमें बी का मतलब हो जाएगा ब्रूनी, एस का मतलब हो जाएगा सिंगापुर, सी का मतलब हो जाएगा कंबोडिया, और जो ये टू एम एम है इसमें पहले एम का मतलब हो जाएगा म्यांमार, दूसरे एम का मतलब हो जाएगा मलेशिया, ठीक है। अब टीवी जो है, टीवी का जो टी है इससे हो जाएगा थाईलैंड, ठीक है, थाईलैंड। वी से हो जाएगा वियतनाम, वियतनाम। आईपीएल का जो आई है, आई से हो जाएगा इंडोनेशिया। पी से क्या होगा? फिलीपींस, ठीक है, मैं स्पेलिंग बता दे रही हूँ, P H I double L I P I N E S. P से हो जाएगा फिलीपींस एंड एल से क्या हो जाएगा? एल से सबको पता ही होगा, लाओस, एल ए ओ एस, ठीक है। तो तुम बीएससी करके टू एम एम टीवी पर आईपीएल देख रहे हो, ठीक है। उसके बाद जो आसियान डे है वो कौन से डेट को मनाया जाता है? एट अगस्त, ठीक है, आठ अगस्त को आसियान डे मनाया जाता है, ठीक है। सेक्रेटरी जनरल कौन है? लिम जॉक होई या हुई जो भी है, L I M Lim, J O C K Jock, H O I Hui, ठीक है। तो लिम जॉक हुई इसके क्या है? सेक्रेटरी जनरल। तो इतनी चीज़ आपको आसियान के बारे में पता होनी चाहिए।
Our next question is headquarter of BIMSTEC. तो इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना है, हेडक्वार्टर बताना है, वो भी किसका, बिम्स्टेक का। तो सबसे पहले बिम्स्टेक का आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए, जो कि क्या है, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Multi Sectoral and Economic Cooperation, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म हो गया Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ठीक है। अब आपको इसमें क्या बताना है, हेडक्वार्टर बताना है। So the options are as follow, A Jakarta Indonesia, B Geneva Switzerland, C London UK और डी ढाका बांग्लादेश। तो वीडियो को पॉज करिए एंड आंसर कोशिश करिए कि अटेम्प्ट कर पाए आप। So the correct answer is D Dhaka Bangladesh. तो बिम्स्टेक के कौन है, तो बी से तो आपका हो जाएगा बांग्लादेश, ठीक है, आई से हो जाएगा आपका इंडिया, एम से हो जाएगा आपका म्यांमार, ठीक है, एस से क्या हो जाएगा आपका श्रीलंका और टी से हो जाएगा Thailand. I am repeating again, B से हो जाएगा बांग्लादेश, आई से हो जाएगा इंडिया, एम से क्या हो जाएगा म्यांमार, एस से हो जाएगा श्रीलंका, टी से हो जाएगा थाईलैंड। और दो कंट्री है जिनका नाम है भूटान एंड नेपाल, ठीक है। तो टोटल सात कंट्री है, कौन कौन सी, Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Bhutan, Nepal. तो ये हमारी सात कंट्री बिम्स्टेक की मेंबर है। कितने सालों बाद, अ, समिट होता है बिम्स्टेक का, तो हर चार साल बाद इसका समिट होता है, ठीक है। इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है, तो इसके सेक्रेटरी जनरल है, एक सेकेंड, अ, पहले मैं नाम लिख देती हूँ, Tenzin, T E N Z I N, Tenzin Lekphell, P H E double L, या तो लेखपल बोलते हैं या फिर लेखफल बोलते हैं, L E K P H E double L, Tenzin Lekphell, ठीक है, जो कि कहाँ से है, भूटान से। Our next question is headquarter of BRICS. तो आपको अभी क्या बताना है इस क्वेश्चन में, ब्रिक्स का हेडक्वार्टर, ठीक है। So the options are as follow, A Washington DC, B Mexico, C Shanghai China और डी लंदन यूके। तो गाइस आप ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं।
So the correct answer is option number C, that is Shanghai, China. तो ये जो ब्रिक्स है इसके मेंबर कंट्री कौन है? बी से हो जाएगा आपका ब्राज़ील, आर से हो जाएगा रशिया, आई से हो जाएगा इंडिया, सी से हो जाएगा चाइना और एस से हो जाएगा साउथ अफ्रीका। तो ये सारे इसके क्या है, मेंबर कंट्री है, ठीक है। अभी, अ, जो ब्रिक्स हुआ था, ठीक है, ब्रिक्स का कौन सा समिट हुआ था? ट्वेल्थ समिट हुआ था, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी में। तो इसकी होस्ट कंट्री कौन थी? तो होस्ट कंट्री थी रशिया। तो ये कहीं ना कहीं करंट में भी, अ, गिना जाएगा क्योंकि अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन चल रहा है और ट्वेंटी ट्वेंटी के आपके करंट अफेयर में अगर ये आ रहा है तो हो सकता है एग्जाम में भी पूछ लिया जाए, ठीक है। तो ब्रिक्स का, अ, जो ट्वेल्थ समिट थी वो किसने होस्ट किया था? रशिया ने किया था, ठीक है। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि ब्रिक्स के हेड कौन है, ठीक है। हेड, सेक्रेटरी जनरल, ये सारी चीज़ें आपको, अ, जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, मैं ये नहीं बोलूँगी सबके पढ़ लो, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं जैसे बिम्स्टेक हो गया, ब्रिक्स हो गया, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ हो गया, ठीक है, तो ये कुछ ज़्या-, अ, ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं ये सारे, ठीक है। एस सी ओ हो गया, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इनके आपके हर छोटी-छोटी चीज़ें पता होनी चाहिए क्योंकि आप जब, अ, कोई भी टॉपिक कर रहे हैं तो आपको उसका सारा कुछ पता होना चाहिए इन्फॉर्मेशन, क्योंकि अगर क्वेश्चन पूछ लिया, अगर मान लो आपने सिर्फ हेडक्वार्टर पढ़ा और वहाँ पे किसी का मोटो पूछ लिया या फिर लोगो पूछ लिया या फिर सेक्रेटरी जनरल, हेड कुछ भी पूछ सकते हैं ना, तो फिर आपका क्वेश्चन मिस हो जाएगा। तो फिर ऐसा, अ, टॉपिक सिर्फ कवर करने से, अ, सिर्फ नाम के लिए कि हाँ कवर हो गया, उससे आपको कोई मार्क्स गेन नहीं होंगे। तो इसलिए जो करो पूरे अच्छे से करो, है ना, क्योंकि कभी हेडक्वार्टर पूछ लेते हैं तो कभी लोगो पूछ लेते हैं, कभी सेक्रेटरी जनरल, तो हर एक पॉइंट इसका कवर होना चाहिए आपका। तो अभी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे कि ब्रिक्स का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। Uh, next question is headquarter of ILO. ILO का फुल फॉर्म क्या होता है? International Labour Organization. Okay, and the options are as follow: A Geneva Switzerland, B Paris France, C Washington DC and four Japan. I hope आपने ये क्वेश्चन अभी अटेम्प्ट कर लिया हो। So the correct answer is option number A Geneva Switzerland. तो आईएलओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में। और अभी ये न्यूज़ में भी रहा था क्योंकि अक्टूबर 2020 I guess, अक्टूबर या फिर नवंबर में ये न्यूज़ में था, अ, काफ़ी, क्योंकि जो इंडिया है, अ, इंडिया को चेयरमैनशिप मिल गई है किसकी? आईएलओ की, ठीक है। और ये जून 2021 तक, अ, इंडिया के हाथों में रहेगी इन, अ, आईएलओ की चेयरमैनशिप।
Next question is headquarter of SAARC. तो आपको इसमें क्या बताना है, सार्क का हेडक्वार्टर, ठीक है। So the options are as follow: A Fiji, B Kathmandu Nepal, C Beijing China और D Geneva Switzerland. So the correct answer is option 2 Kathmandu Nepal. तो सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? काठमांडू नेपाल में, ओके। और सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian Association, Association of Regional Cooperation, ठीक है। तो ये इसका फुल फॉर्म है, South Asian Associations of Regional Cooperation, okay. अब मेंबर कंट्री कौन-कौन है वो पढ़ने की ट्रिक देख लेते हैं हम। तो वो कैसे याद कर सकते हैं, या तो पेन और एमबीबीएस इतना याद कर लो, या फिर, अ, ये याद कर लो, पेन हुआ, पेन हुआ तो एमबीबीएस, एमबीबीएस के पास जाओ। आई रिपीट, पेन हुआ तो एमबीबीएस के पास जाओ। या तो ये पूरा सेंटेंस याद कर लो, या तो फिर बस पेन और एमबीबीएस याद रख लेना, ठीक है। तो पेन होता है तो किसके पास जाता है? एमबीबीएस डॉक्टर के पास, तो ऐसे याद कर लो। अब हम देख लेते हैं, अ, पेन से क्या मतलब है। जो पी है, पी फॉर हो जाएगा पाकिस्तान, ठीक है। जो ए है, ए फॉर हो जाएगा अफगानिस्तान, अपनी कॉपी में लिख लो एक जगह। जो आई है उसका मतलब हो जाएगा इंडिया। जो एन है, एन का मतलब सबको ही पता है नेपाल, ठीक है। तो पेन हुआ तो एमबीबीएस के पास जाओ। जो पेन है, P for Pakistan, A for Afghanistan, I for India and N for Nepal. अब ये जो एमबीबीएस है इससे क्या याद कर सकते हैं, एम फॉर हो जाएगा मालदीव्स, यहाँ पे जगह नहीं है यार, एम फॉर हो जाएगा मालदीव्स, ठीक है। बी फॉर हो जाएगा, कहाँ पे लिखूं, बी फॉर हो जाएगा बांग्लादेश, ठीक है। दूसरा फिर एक और बी है, उसका मतलब हो जाएगा भूटान, और एस फॉर हो जाएगा हमारा श्रीलंका। एक मिनट यार, श्रीलंका। तो मैं फिर से एक बार बता देती हूँ, पेन हुआ तो एमबीबीएस के पास जाओ, या तो ये पढ़ लो या फिर बस पेन और एमबीबीएस पढ़ लो, ठीक है। तो पेन का जो पी है, अ, पाकिस्तान, ए का Afghanistan, I for India, N for Nepal, M for Maldives, uh, double B है तो पहला वाला जो बी है उसका मतलब हो जाएगा बांग्लादेश, दूसरे वाले का भूटान और एस फॉर श्रीलंका। और मुझे लगता है कि ये वीडियो ख़त्म होते होते आपको बहुत सारी कंट्री, अ, मेंबर्स जो हैं याद भी हो जाएंगी।
Our next question is, who is the managing director of IMF? सबसे पहले IMF का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है। और इसके ऑप्शंस नीचे दे रखे हैं। Option number A Kristalina Georgieva, option number B Marcos Troyjo, option number C David Malpass. So the correct answer is, I hope आपने ये अटेम्प्ट कर लिया हो question. Correct answer is option A Kristalina Georgieva. तो मैनेजिंग डायरेक्टर आईएमएफ का पूछ सकते हैं, वर्ल्ड बैंक का भी पूछ सकते हैं, क्योंकि दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी हम आईएमएफ के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो इसका हेडक्वार्टर, अ, कहाँ पे है आईएमएफ का? वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ वॉशिंगटन डीसी। तो आईएमएफ का, अ, हेडक्वार्टर कहाँ है? Washington DC. ऐसे ही वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? वो भी, अ, वॉशिंगटन डीसी में ही है। एक कॉपी में नोट डाउन कर लो, ठीक है। उसके बाद आईएमएफ की करेंसी क्या है? आईएमएफ की करेंसी, अ, है पेपर गोल्ड, पेपर गोल्ड, या फिर इसी को क्या बोलते हैं? S D R. S D R, S D R का मतलब क्या हो जाएगा? स्पेशल ड्राइंग राइट्स। एक मिनट में लिख देती हूँ, एस डी आर है ना, special drawing rights, R I G H T S. तो ये हो, हो गई इसकी करेंसी। उसके बाद हमने मैनेजिंग डायरेक्टर देख लिया, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, ठीक है। इसके चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट कौन से हैं? Geeta, G double E T A, Gita Gopinath, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गीता गोपीनाथ इसके क्या है? चीफ इकोनॉमिस्ट, ठीक है। और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है? United Nation. Parent organisation इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसके आईएमएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ इकोनॉमिस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे ही वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। प्रेसिडेंट कौन है वर्ल्ड बैंक के? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्रेसिडेंट हैं इनके डेविड मालपास। ये ऑप्शन में जो थर्ड ऑप्शन है यही वर्ल्ड बैंक के क्या है? प्रेसिडेंट है, ठीक है। Question is president of IOC and the options are as follow: A. Thomas Bach, B. Carter Roberts, C. Rafael Mariano Grossi.
I hope आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया होगा अब तक। So the correct answer is option A Thomas Bach. IOC का फुल फॉर्म है international international Olympic Committee. International Olympic Committee इसका फुल फॉर्म है। प्रेसिडेंट है थॉमस बैश। उसके बाद हम इसका पढ़ेंगे डायरेक्टर जनरल कौन है। डायरेक्टर जनरल है Christophe, C H R I C H R I S T O P H E, Christophe de Kepper, K E double P E R. ये क्या है, इसके डायरेक्टर जनरल है, ठीक है। उसके बाद आपको ये भी पता होगा कि जो ओलंपिक्स होते हैं हमारे, उसमें कुछ रिंग्स होती हैं, है ना, और वो रिंग्स अलग-अलग कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये क्वेश्चन, अ, MNS2018 या 2019 में पूछा गया है, 2018 आई गेस, मुझे अच्छे से याद नहीं है, पर एक कलर दे दिया गया था और उसमें पूछा था ये कलर कौन से कॉन्टिनेंट को, अ, डिस्क्राइब करता है। तो आपको, अ, ये चीज़ भी पता होनी चाहिए, ठीक है। अ, तो आईओसी में प्रेसिडेंट पता होना चाहिए जो कि थॉमस बैश है, ठीक है। उसके बाद director general Christophe de Kepper है, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? हेडक्वार्टर है Lausanne, L A U S A double N E, Lausanne Switzerland, ठीक है। यहाँ पे इसका क्या है, हेडक्वार्टर। तो ये कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। Our next question is, where is the headquarter of ICJ? तो ICJ का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है। So the options are as follow: A Rome Italy, B Hague Netherland, C Singapore और D Brussels Belgium. So the correct answer is, आप तब तक अटेम्प्ट कर लो। Correct answer is option 2, uh, that is Hague Netherland, ठीक है। तो अभी हम थोड़ा बहुत, uh, इसके बारे में देख लेते हैं, क्योंकि ये जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस था ना, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था। क्यों न्यूज़ में रहा था, अगर आपको याद होगा, जो लोग, अ, न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हैं फिर न्यूज़ देखते हैं, उनको पता है कि कुलभूषण, अ, अ, जाधव केस जो है काफ़ी चला था, है ना, जिसमें क्या हुआ था, जो पाक के सिक्योरिटी हैं उन-, उन्होंने क्या करा था, अ, उनको अरेस्ट कर लिया था एक, अ, स्पाई समझ के, ठीक है, जो कि वो नहीं थे, और उनको डेथ, अ, सेंटेंस भी, अ, दे दिया गया था, ठीक है। तो उसके वजह से आईसीजे काफ़ी न्यूज़ में रहा था, ठीक है। तो थोड़ा इसके बारे में देख लेते हैं। आईसीजे में टोटल जजेस होते हैं पंद्रह, ठीक है। कितने ईयर्स के लिए इलेक्ट होते हैं ये? नौ ईयर के लिए, मतलब नाइन ईयर के लिए, ठीक है। तो नौ साल के लिए इलेक्ट होते हैं, पंद्रह जजेस होते हैं। अब इलेक्ट होते हैं तो यानी कि कोई इलेक्ट भी करता होगा, तो इलेक्ट कौन करता है? United Nations General Assembly and Security, ठीक है, एंड सिक्योरिटी काउंसिल, सॉरी। तो आईसीजे का हेडक्वार्टर का है हेग, नीदरलैंड में, ठीक है। न्यूज़ में क्यों रहा था? कुलभूषण जाधव केस की वजह से रहा था। ऐसा क्वेश्चन तो नहीं आएगा कि क्यों न्यूज़ में रहा था, वो मैं बता रही हूँ। उसके बाद पंद्रह जजेस होते हैं आईसीजे में और नौ साल के लिए इलेक्ट होते हैं। इलेक्ट कौन करता है? United Nations General Assembly elect करते हैं और सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है। तो जो भी इनके मेंबर्स होंगे वो वोटिंग वगैरह देते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। हाँ, उसके बाद एक और चीज़ है, इसका प्रेसिडेंट कौन है? तो प्रेसिडेंट है, बहुत ही ख़तरनाक नाम है, जॉन डोनो, एक minute, D O N O G H U E, John Donoghue, ठीक है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक नाम है, स्पेलिंग देख लो, अगर गलती से आ गया तो अटेम्प्ट कर पाओ। Next question is who is the president of W H O? तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो जल्दी से बता दो मुझे, या फिर आप अटेम्प्ट कर लो क्वेश्चन को। So the correct answer is option A, Tedros Adhanom. तो टेड्रोस एडहेनॉम इसके क्या है? प्रेसिडेंट है। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड, जेनेवा स्विट्ज़रलैंड, ठीक है। उसके बाद इसका आप अभी जाके ये देखेंगे इसका सिंबल या फिर लोगो क्या है, क्योंकि आ सकता है। Next question is headquarter of W E F. तो इस क्वेश्चन में आपको हेडक्वार्टर बताना है डब्ल्यू ई एफ का। ई एफ भी बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। So the correct answer is option number C, that is Cologny, Switzerland. W E F का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये हमने अभी पढ़ लिया। इसका हेड कौन है?
हेड है Klaus, K L A U S, Klaus Schwab, S C H W A B, Klaus Schwab इसका हेड है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आपको पता होनी चाहिए। Next question is headquarter of S C O. तो इसमें आपको एस सी ओ का हेडक्वार्टर बताना है। सो, यहाँ पे ऑप्शंस हैं, आप अटेम्प्ट कर लो तब तक। So the correct answer is option number A, Beijing China. तो एस सी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग चाइना में, ठीक है। उसके बाद इसका आपको सेक्रेटरी जनरल भी पता होना चाहिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सेक्रेटरी जनरल है Vladimir Norov, N O R O V. तो व्लादिमीर नोरोव इसके क्या है? सेक्रेटरी जनरल। और एस सी ओ फॉर्म कब हुआ था? 2001 में। वैसे ये पूछ भी सकते हैं, नहीं भी पूछ सकते, पर ये जो मैंने सेक्रेटरी जनरल और हेडक्वार्टर बताया ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thank you everyone for watching this video. Now what you have to do is, आपने सारे क्वेश्चन आई होप अटेम्प्ट करे होंगे क्योंकि मैंने काफ़ी टाइम भी दिया था। और देख लो कैसी प्रिपरेशन चल रही है। 10 से 12 क्वेश्चंस थे, कितने मार्क्स आए कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, ठीक है। ज़्यादा गलत हुए हैं या फिर गलत हुए भी हैं एक या दो भी, तब भी दोबारा रिवाइज़ करो क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और ये पार्ट 1 था, अगर मुझे अच्छा रिस्पॉन्ड मिला तो मैं आ, कल तक पार्ट 2 भी ले आऊँगी और उसमें हम दूसरा टॉपिक कवर करेंगे जो कि बहुत रिपीट होते हैं एम एन एस एग्ज़ाम में, ठीक है। तो रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है कि रिस्पॉन्स कैसा आता है, उसी के अकॉर्डिंग मैं वीडियो बनाऊंगी। So thank you so much guys for watching this video, and if you like my efforts then do share the video with other MNS aspirant. और एम एन एस एस्पिरेंट के साथ ही नहीं बल्कि जो बाकी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप उनके साथ भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। Thank you so much guys.